बंबाई वाला फिलिंग आ रहा है मुझे आप देखिए देखिए यह पूट बहुत जादा हिल रही है ओ चिचा पूरे लाल हो गया ना तंदूर हो जाएंगे ना जंगल अपना फेवरेट सपोर्ट करना यार बहुत मेहनत कर रहा हो इस बार अरे कच्रा तो इधर भी है फैल आ हुआ बहुत सारा राहिता इधर से कुछ आगे निकलेगा अच्छा ग्यारेंटी मेरे को उपर में कुछ होगा पक्का और पूरा गंदगी है यहां पर देखो कैसे एकदम जंगल के बीचो बीच आ गया हो मैं आप कुछ नहीं मिला ना तो अपने को इस पर चड़ता हूं मैं कोशिश करता हूं चलो यह सेम अरंबुल के समुंदर जैसे आई है ऐसे पहाड़े वहाँ पे भी और सेम कलर के ही है देखते हैं यह थोड़ा सा रिस्की है मेरे को डर लग रहा है आगे नहीं जाओंगा मैं यह से रिटर्न हो जाओंगा बहुत हो गया अभी अभी चलते दूसरी जागे पर कि मुझे वहाँ तक जाना है वहाँ तक जाना है बहुत दूर आ गया हमें मजाख मजाख में यहां पर आपको दीख रहा है कि नहीं पता नहीं मैं फोड़ा जूम करके दिखाता हूं जो छ यह है टोटल आइलेंड इस तरह का और यह यहां पर फेरी का जो है वह पूरा टाइम टेबल दिया हुआ है तो लास्ट फेरी कुछ है यह है ऐसी और इतने सारे यहां पर बीचेस है सिर्फ बीचेस ही है और एक टेमपल है जो कि देखता हूं मैं अगर मिल जाए देखने के लिए यहां पर हुम है यहां पर हुम है यह दोनों मैंने देखिया है अभी देखते हैं आगे का क्या सीन बनता है यह पूरा यहां से लेकर के वहां तक मैं गया था वह पत्थरों तक मैं जाकर के आया भी अभी निकलता हूं यहां से फेरी के पास जाता हूं और देखता कुछ मंदिर के पास जाने के लिए मिले तो इस साइड भी एक बीच है देखता हूँ क्या टाइम पास ही तो करना है और कॉटेज पूर है खाली पड़े हुए यहां पे तो कि दूप से परिशान हो गया यार बहुत तेज दूप है क्या प्लाना भी भूल गया है मैं पूरा एरिया देख सकते हूँ होई नहीं है अरे यार सुनसान एरिया और अकेला मैं गूम रहा हूँ यहां पे पागल जैसे टॉइलेट भी काली पड़े देखो खंडर वाना हुआ टॉइलेट का भी यह देखो आम का भीड़े और आम लगे हुए इस पर आम है कि क्या है ब लग तो रहा है आम जैसा है पता नहीं क्या है इसका पत्ता देखता हूँ तोड़के नहीं यह तो आम जैसा तो नहीं लग रहा है स्मेल भी नहीं आ रहे हैं अंदर से कुछ ऐसा निकल रहा है इसके नारियल जैसा हुए पता नहीं आम तो नहीं है पीछे इतना गंदगी था और यहां पर देखो यह वाला पिच्छर में तो बहुत अच्छा दिख रहा था यह यहां पर अलग ही दिख रहा है इसका भी शेप देखो एक फिश जैसा ही है यहां पर भी शैक वागे रहा है लगाओ शैक पैठो मस्त अराम से इंज्वाइब करो यहां से चलते अभी तरफ और वहां से अगर मिलती है गाड़ी उपर टेमपल जाने के लिए तो मैं टेमपल जाओंगा आधे टाइम लगा चालीस बात आते टाइम लगा तीस बात अव यहां से पेरी की तरफ जाओंगा और वहां से निकल जाओंगा पीछ एक मंदिर है बट इतना ठीक नहीं लगा मुझे और और उपर वाला जो मंदिर हैं वहाँ पर जाने कली यह जो गाड़ी वाला ता यह 300 बाद बोल रहा था और भी वन सइड आ नहीं इतना भी कोई यह नहीं अपने में कीड़ा कि मंदिर जाने के लिए इतना 300 बाद खर्च करें और हालत बहुत खराब बुली है तो अब जाता हुए मुझे ढूनना है अभी फेरी का स्टेशन तो यह लोग मेरे साथ में ही उत्रे शायद इनको पता होगा इनके पीछे-पीछे ही फॉलो करता हूँ कपड़े चपल सारी चीज़े मिल जाती है आप है जो चाहिए वह यह बाइक भी रेंट से ले सकते हैं आप यहां से राइट ले हैं यह लोग जा रहे हैं इनके पीछे चलते रहो चोटा सा इलेन है बट सारे सुईधा है यहां पर सब मिल जाता है हाँ यह जहन्टा दिख्या मतलब यहीं पर है फेरी शूट-उन-सी यहां यहां की बाइक देखो अब यह है बाइक कैसी बनी है छोटी सी बाइक एक दम कॉम्पैक्ट मेरे कहां तक आ रही है इतनी सी आ रही है लगता है कि भाएक है अब ये बच्चों की नहीं है यहां कि बड़े लोगों कि यह हैं किक इनकी हीड घूटी है तो पैसे बहुत सारी दिख जाएंगे चोटी बाइक कि आप मोपेड के तो सीट चोटी होती है इसलिए लेडि चला सकती है अगर जिसको बाइक चलाने का किडा है वह उस टाइप की छोटी बाइक ले सकता है अपने यहां पर बच्छों की बाइक होती ना इलेक्ट्रिक वाल में आपको यह स्पीड बोट मिलती है यह क्या है यहां पर सारा समान वागर ले जाने के लिए ट्रैक्टर है चोटे-चोटे को अब होलान रिलाक्स यही थी वह बोट अब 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 कहां पस गया अरे निकलो जल्दी एक पूरा दिन यहां पर आप स्पेंट कर सकते हो काफी अच्छी जगा है और यह देखो यह कुछ बड़ा सा कारगो शिप जो है वह आया है समान उतारने के लिए पाइप लेके आया है शाय है फेरी बर लही है हाला कि एक एक गंटे में है फेरी तो ज्यादा कोई टेंशन है नहीं कि यह देखो फेरी का तलर कैसा है ब्लू पूरा है अब ही बाकी यह बर नी तो इस तरह से देखो सामान वगरा आते रहता है यह आपे इसलिए फोनलो में तो ऐंच खसली है वड़ा निगला मेरे सामने और बायत करने में वह बोट करने मेरा इस मिनिट इसके लिए वयट करना पड़ेगा एक तीज नोटिस की मैंने यहां पर देखो सारे पैसेंजर के लिए लाइफ चैकेट है रखे हुए सब के लिए लाइफ चैकेट रखे हुए और यह थोड़ा नया लग रहा है मुझे बोट हाल हाथे टाहम जो थी वह थोड़ी खतरनाक थी है कि इंजिन इसका तीन पैसेंजर है मैं और वह अंकल अंटी तीस मिनिट रुकना पड़ेगा क्या निकली वह फास्ट वहां पर जाना है कि यह पटाया तो लगबब सवाचार बज़ गया है और सवाचार बज़े यहां से न कि दिखते हैं कितना टाइम लगता है और उपर में परागलाडिंग चल रही है अब है कि मुझे जाना था वह आपे बट वर्त नहीं लगा मुझे बचा के रखते हैं इस टाइम के लिए देखो नीचे पानी देखो एक्दम साफ है ज़रा भी कच्रा नहीं है और वह पंची भी नहीं है यह सामने दिख रहा है बटाया तावर दिख रहा है कि नहीं पता नहीं है यह जो है टावर यह वाला इसके पास कई मेरा रूम है पुरी बोट खचा कच बहर चुकी है तो बस पोच नहीं वाले है और दस पंद्रा मिनिट और जितना पास में दिखता नहीं उतना होता नहीं है एक्चली बोट टाइम लगता इसको इतना सजाने के लिए तो टाइम हो रहा है बाच और मैं पहुच चुका हूँ यहां पहुचने के लिए चलते हैं यह दूसरा बोट बार रहा है अभी बोट से उदर के सीधा अगर आते हो और लेफ्ट लेते हो तो आप सीधा यहां पहुच जाते हो यह वाकिंग स्रीट यहां पहुच पीने का मन कर रहा है अभी थोड़ा सा जूस बगरा पीता हो बहुत ठगया हो यह तो दिन में यह सीन होता है यहां का सबसे फेमस क्लब है रास इंडियन क्लब है सोच सकते हो इतनी भीड होती है यहां समस्किल हो जाता है रात में यहां पे आना प्रास इंडियन क्लेब है बहुत बहुत बीड़ुती है यह देखो राप्टर पोड़ का आईलाक्स यह सेग्मेन का गाड़ी बहुत चलता है यह पर वाकिंग स्रीट दिन में सुंसान पड़ा हुआ है कि ऩो बायो बौन ॉठीज बादफ टे लिए धिक बहुत बायो रगफ इन रब भी दो ओ ध जो हुआ इसका ने जाब हुआ है